आप रोज कितने टाइम विद्यालय आते हो? छः घंटा? विद्यालय छः घंटा आते हो? अच्छा। बाहर एक बंदा काम करने के लिए आता है, हम या कभी घर में मम्मी पापा बुलाते हैं किसी बंदे को, वो भी काम करने आता है। कितना घंटा काम करता है? जब वो शाम तक आपके घर से वापस जाता है, पापा उसे बोलते हैं काम खत्म हो गया, जा, जाएगा जाएगा, माल मांगेगा। सत्य बताया, मांगेगा कि नहीं पैसा? पैसा दोगे तो जाएगा, नहीं तो झगड़ा होगा। दूसरा, आप यहाँ विद्यालय के अंदर कुछ विद्यार्थी पढ़ रहे हो, लिख रहे हो, क्या कर रहे हो आप जानते हो, और आपकी जैसे कुछ विद्या कुछ बच्चे आपकी उम्र के विद्यालय नहीं आते हैं, कोई गैरेज में, कोई होटल में, कहीं दूसरे जगह कुछ काम करते हैं, करते हैं कि नहीं? वो शाम तक या महीने के आखिर तक कुछ कमाते हैं कि नहीं? कुछ कमाते हैं कि नहीं? यानी छः घंटे के बदले हमको माल मिलता है, पैसा मिलता है, कुछ मिलता है। आपको पता है आपने कितने घंटे विद्यालय में या महाविद्यालय में बिताया? कैलकुलेशन करें, हिसाब करें, मैं बताता हूँ। छः घंटा इंटू महीने में पच्चीस दिन आते हो, सही बताया? विद्यालय पच्चीस दिन खुला रहता है, चार रविवार और छुट्टी होता है, छोड़ दो, पच्चीस दिन काउंट करो। छः घंटा इंटू पच्चीस दिन इंटू बारह महीने इंटू अभी तक आपका ग्यारह साल या बारह साल हो गया होगा, बारह साल। ये काउंट करोगे तो करीब चौदह हजार घंटे होंगे। कितना? अरे छः घंटे के लिए मजदूरी कोई नहीं छोड़ता है, चौदह हजार घंटे का मजदूरी कौन देगा आपको? कब मिलेगा ये आपको? किसने देगा आपको? कहां से? किसी के ऊपर क्लेम करोगे मेरा चौदह हजार घंटे मेरे जीवन से गन चला गया, कौन देगा मुझे इस चौदह हजार घंटे की मजदूरी का मौत रेमुनरेशन कहो, जो भी कहो, कौन देगा आपको? सोचो। ये बना हुआ विद्यार्थी कल जाकर बाहर क्या करेगा? आज जो बना हुआ है, जिसके पास कोई गुण टैलेंट नहीं है, ये क्या करेगा कल? आज घर जाना, मेरे बात को ध्यान से सुनो। घर में बहुत सारे भाई बहन आपके बड़े होंगे, वो भी बेकार बैठे हुए हैं। उनसे यही सवाल पूछना आप कि भैया दीदी, आप मुझे एक सर आए थे, मुझे पूछे विद्यार्थी का अर्थ बता दो, आप थोड़ा मुझे बता दो। वो क्या बोलेगा सुनो, वो ये बोलेगा कि गूगल कर ले, नहीं तो और क्या बोलेगा बाद में बताऊंगा। उसने चौदह हजार घंटे प्लस और भी आपके हाथ में थोड़ा सा वक्त है, और भी पाँच छः हज़ार घंटे आपके हाथ में है, क्योंकि आपको ऊपर पढ़ना है। उसने उतना टाइम खाली विद्यार्थी बनकर बिता दिया, विद्यार्थी हुआ नहीं। जो कभी हुआ नहीं विद्यार्थी, जो विद्यार्थी का अर्थ नहीं जानता है, गुण करे कर्तव्य चरित्र तो बात छोड़ो, जो नहीं जानता है कि विद्यार्थी क्या है, खाली सुंदर सा यूनिफॉर्म पहनता है, उसको प्रेस करता है, धोता है, साफ करता है, खुशबू डालता है, कुछ घर से पैसा लेता है, विद्यालय आ जाता है। ऐसे आ गया, आते आते गया, फिर विद्यालय के जीवन खत्म हो गया, घर जाके वापस बैठ गया। क्या करेगा? सरकार को कोसेगा, देश को कोसेगा, माँ पिता को कोसेगा, सबको कोसेगा, कभी खुद को नहीं बोलेगा कि मैं दोषी हूँ, और बेकार हो जाएगा। आप खुद सोचो, अगर आप आज फेल हो, आज अच्छा नहीं हो, और आपकी सोच भी नहीं कि मुझे कल अच्छा होना है, तो क्या कल अच्छा हो पाओगे? टीचर आज आपको श्रेणी कक्षा में जो भी पढ़ाते हैं, अगर शाम तक आप नोटबुक में उसका उत्तर नहीं लिख पाते हो, क्या एग्जाम के दिन उत्तर लिख पाओगे? यानी मैं आज नहीं किया तो मैं कल क्या करूँगा?
ଦେଶ ଆଉ ରାଜ୍ୟ ପାଇଁ ଉତ୍କୃଷ୍ଟ ସେବାରେ ନିଜକୁ ଉପଲବ୍ଧି କରିଥିବା ସୋମରାୟ ସାର୍ ଆଜି ଆମ ଗହଣରେ ଥିବାରୁ ଆମେ ବହୁତ ଆନନ୍ଦିତ। ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କର ଉତ୍କୃଷ୍ଟ ଭବିଷ୍ୟତ ପାଇଁ ସେ ଯେଉଁ ଆଜି ଯେଉଁ ଉପଲବ୍ଧି ଆମକୁ ଜଣାଇଲେ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ତାଙ୍କଠାରେ ଚିର ଉପକୃତ।
It's a very proud moment for all of us uh, that Som sir is present here.
ଆମର ବ୍ରଜଲାଲ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ଆଜି ଆମର ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରିୟ, ଆଗରୁ ବି ଆସିଥିଲେ ମାନନୀୟ ସୋମ ସାର୍। ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ନିଜକୁ ଗଢ଼ିବେ, ଗୋଟେ ଭଲ ମଣିଷ ଗଢ଼ିବେ, ସେ ବିଷୟରେ ବାରମ୍ବାର କହି ଆସୁଛନ୍ତି, ଆଜି ବି କହିଲେ। ଆଉ ପିଲାମାନଙ୍କ ଠାରୁ ମତାମତ ନେଲେ, ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ତାଙ୍କର ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି, ଏଇଟା ତାଙ୍କ ପ୍ରୟାସ ଜାରି ରଖୁ ଆଉ ଭଗବାନ ତାଙ୍କୁ ମାନେ ଆଗକୁ ଆଉ ଉନ୍ନତି କରାନ୍ତୁ। ଧନ୍ୟବାଦ।
ଆଜି ଆମ ସ୍କୁଲକୁ ସୋମରାୟ ସାର୍ ଆସିଛନ୍ତି। ଆମ ଷ୍ଟାଫ୍ ସବୁ ବହୁତ ଖୁସି, ଆମ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ବହୁତ ଖୁସି। ଆଉ ସାର୍ ଆଜି ଯାହା ଆମ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ପ୍ରେରଣା ଦେଲେ, ତାହା ନିଶ୍ଚୟ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ପାଳନ କରିବେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଜୀବନ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଲାଇଫ୍ ବହୁତ ଉଜ୍ଜଳମୟ ହେବ, ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି।
ଆମ ସ୍କୁଲକୁ ସୋମ ରୟ ସାର୍ ଆସିବାରୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛି।
ଅମୂଲ୍ୟ ଉପାଦେୟ କଥା ଯାହା ଆମେ ମଧ୍ୟ ଶିକ୍ଷା ଅର୍ଜନ କଲୁ, ଶିକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କଲୁ, ପିଲାମାନେ ମଧ୍ୟ ଶିକ୍ଷା ପ୍ରାପ୍ତ କଲେ। ତେଣୁ ଯାହା ଆପଣ କହିଲେ ତାହା ପିଲାମାନେ ନିଜ ଭବିଷ୍ୟତରେ, ନିଜ ଜୀବନ, ନିଜ ଚରିତ୍ରରେ ଲଗେଇବା ପାଇଁ ମୋର ଆଶା ଓ ବିଶ୍ୱାସ।